दोस्तों नमस्कार। दुबई से आपका स्वागत है। मैं एक यहाँ अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस को एड्रेस करने आया हूँ, लेकिन जिस तरह से चंडीगढ़ में जो घटनाएँ हुई हैं, खासकर भावना किशोर के अरेस्ट को लेकर और जो उसमें डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, वो काफ़ी हद तक एक डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए खतरनाक है। दोस्तों, सबसे पहले तो ये समझना पड़ेगा कि क्या पंजाब एंड हाई कोर्ट जो न्यायालय है, जो हाई कोर्ट में जिस तरह से कार्रवाई हो रही है, क्या वो पॉलिटिकल अखाड़ा है या न्याय का मंदिर है? क्योंकि जिस तरह से नवभारत के पत्रकारों को अरेस्ट किया गया और उसमें से जब अरेस्ट किया गया तो पुलिस ने उन सारी बातों का उल्लंघन किया जो उनको करनी चाहिए थी। इसका मतलब जिनको खुद न्याय व्यवस्था को मेंटेन करना है, वो खुद ही न्याय व्यवस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। पुलिसमैन का बैज गायब था, महिला पुलिस गायब थी और जिस तरह की कार्रवाई हुई उसको देखते हुए तुरंत हाई कोर्ट के जज ने जब उनके सामने केस आया तो उन्होंने बेल दे दी। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि तीन लोगों के खिलाफ केस हुआ और एक को बेल मिली, दो को नहीं मिली। इसका क्या औचित्य था, यह भी अभी क्लियर नहीं है। उसके बाद जब आज केस हियरिंग के लिए आया तो माननीय न्यायाधीश ने दो से ढाई घंटे के आसपास बहस को सुना। दोनों तरफ के वकीलों की तरफ से गर्मा-गर्म बहस हुई और दो से ढाई ढाई घंटे सुनने के बाद न्यायाधीश महोदय ने उस केस से अपने आप को रेस्क्यू कर लिया। जिस तरह से ये घटनाक्रम पिछले दो से तीन दिन में बदला है, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इस समय न्याय व्यवस्था और जिस तरह से हमारे न्यायाधीश काम कर रहे हैं, इनके ऊपर एक सवाल खड़े करता है। जहां तक बात है अरेस्ट की, एक जर्नलिस्ट के अरेस्ट की, ये बात बहुत क्लियर है कि एक विंडिक्टिव अप्रोच रहा है, क्योंकि सारे तथ्य जो जनता के सामने आ रहे हैं उसमें ये कहीं नहीं लगता कि पुलिस ईमानदार थी या ट्रांसपेरेंसी से काम किया था, क्योंकि जिस तरह से एक अरेस्ट की प्रक्रिया है उस सब को वायलेट करके एक महिला पत्रकार को अरेस्ट किया गया। उसके बाद हाई कोर्ट ने जिस तरह से एक ही मामले में तीन जो अभियुक्त बनाए गए थे उसमें से एक को बेल दे दी, दो को नहीं दी, ये भी दर्शाता है कि कहीं ना कहीं हाई कोर्ट ने भी पूरे बात को ढंग से या तो समझा नहीं या किसी कंसिडरेशन से सिर्फ महिला पत्रकार को छोड़ा और जो पुरुष पत्रकार थे उनको जुडिशियल कस्टडी में रखा। इसका भी कोई लॉजिक समझ में नहीं आता कि जब क्राइम एक है और जब रेस्क्यू हुआ है, लॉजिक एक है, तो बाकियों के दो के साथ न्याय क्यों नहीं हुआ।
तीसरा, जब आज मुद्दा वापस हाई कोर्ट में गया चर्चा के लिए तो जज ने दो से ढाई घंटे तक इस केस को सुना। दोनों तरफ़ के वकीलों ने काफ़ी तीखी बहस करी। ऑब्वियसली क्योंकि इस समय मुद्दा न्याय का नहीं, राजनीति का ज़्यादा लग रहा है। जो सरकारी वकील थे, उनको अपनी नौकरी की चिंता होगी, क्योंकि इस समय चीफ मिनिस्टर के ऊपर और उसकी पुलिस और आम आदमी के कन्वीनर के प्रोग्राम, उस मुद्दे पे जब इस पत्रकार को अरेस्ट किया गया तो अगर मान लीजिए कि आज दिल्ली, चंडीगढ़ हाईकोर्ट अगर कोई नेगेटिव टिप्पणी कर देता और सबको बरी कर देता तो जो सरकारी वकील थे, उनका क्या होता? वो अपने बॉस को जाके क्या जवाब देते कि हम केस हार गए? पहला मुद्दा। अगर इस केस में वास्तव में मेरिट थी तो जज ने तुरंत जो लोग थे आर्ग्यूमेंट सुनने के बाद उनकी बेल कैंसिल करके उनको जेल भेज देना चाहिए था। लेकिन वो भी नहीं हुआ। इसका मतलब यह है कि सच्चाई इस बात की तरफ़ इंडिकेट कर रही है कि जो केस बनाया गया है, उसमें तथ्य कमज़ोर हैं। क्योंकि अब इसमें पॉलिटिकल लीडर्स इन्वॉल्व हैं, राज्य के मुख्यमंत्री इन्वॉल्व हैं, राज्य की पुलिस इन्वॉल्व है और आम आदमी पार्टी के कन्वीनर केजरीवाल इन्वॉल्व हैं। तो कहीं ना कहीं जज पे यह दबाव होगा कि अगर हमने इस समय सरकार के खिलाफ जजमेंट दिया, कहीं उनके हितों पे प्रभाव तो नहीं पड़ेगा। यह हो सकता है, क्योंकि यह पहली बार नहीं है कि जजेस अपने आप को केस से रेस्क्यू कर रहे हैं। इन जज महोदय ने भी अपने आप को रेस्क्यू किया, कारण नहीं बताया, सिर्फ़ ये कहा कि पहले जिस बेंच ने हियर किया था, इस केस की सुनवाई की थी, उसको दोबारा करनी चाहिए। क्या ये बात माननीय जज साहब को सुबह नहीं पता थी जब उन्होंने केस शुरू किया था? लेकिन दो ढाई घंटे के बाद क्या उन पे कोई ऐसा प्रभाव पड़ा या ऐसा कोई दबाव पड़ा कि वो जजमेंट ना दें? और जब वो अपने आप को बंधा हुआ महसूस कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि भाई मैं इस पे जजमेंट नहीं दूँगा, जिन्होंने पहले सुनवाई की थी वो ही दें। अब यह मुद्दा चला गया है हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास। अब वो क्या निर्णय लेंगे, ये बहस लंबी चलेगी, लेकिन अब ये जानना जरूरी होगा कि एक तरफ सरकार है और दूसरी तरफ पत्रकार है। इस समय जजेस की स्थिति बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है। जहाँ तक बात है न्याय की और संविधान की, संविधान तो ये कहता है जजेस को बगैर किसी भेदभाव के, बगैर किसी प्रेशर के जो निर्णय सही है वो लेना चाहिए। लेकिन ये भी बात सही है कि जल में रह के मगर से कौन बैर करे। अगर माननीय जज को चंडीगढ़ में रहना है, चंडीगढ़ हरियाणा हाईकोर्ट में रहना है, तो पंजाब पुलिस तो उन्हीं के आसपास रहेगी। कहीं ऐसा तो नहीं कि उनके भविष्य पे या उनकी सुरक्षा में या किसी और तरह का कॉम्प्रोमाइज़ किया जाए। ये बात भी समझने की है। तो क्या जजेस पे दबाव डाला जा रहा है ताकि वो सरकार के खिलाफ मत ना दें?
ये गंभीर मुद्दा है। और भारत सरकार में हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कई जजमेंट्स में ये कहा गया है कि जजेस अगर अपने आप को रेस्क्यू करना चाहेंगे तो उनको रिटर्न सबमिशन देना होगा कि उन्होंने अपने आप को रेस्क्यू क्यों किया। अब सवाल ये है कि अगर इस तरह के दबाव हाई कोर्ट के जजेस के ऊपर पड़ते हैं तो सुप्रीम कोर्ट का रोल क्या होता है, ministry of law and justice का रोल क्या होता है? मुझे लगता है इस समय जज साहब ने कहीं ना कहीं अपनी व्यक्तिगत चिंताओं को ध्यान में रख के अपने आप को रेस्क्यू किया है, क्योंकि केस के अंदर मेरिट्स और डीमेरिट्स तो सबके सामने हैं, तथ्य सबके सामने हैं, कुछ छुपा हुआ नहीं है। लेकिन अगर सरकारों के, सरकार के वकीलों ने अगर इतना दबाव डाला है जज पे और उनको लगता है कि नहीं स्थिति आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती है, तो शायद उन्होंने अपने आप को रेस्क्यू किया। अब मुद्दा यह आता है कि क्या सुप्रीम कोर्ट इसका इन्वेस्टिगेशन करेगा? मुझे लगता है कि देश के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को एक कमेटी बनानी चाहिए और जहां पे ऐसे कंट्रोवर्शियल डिसीजंस होते हैं, जजेस अपने आप को रेस्क्यू करते हैं और वो भी हाफ वे थ्रू, इस पे डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, पहली बात। दूसरा, अगर जजेस इस तरह के कड़वे डिसीजन नहीं ले पाएंगे, छोटे मोटे सिविल कोर्ट के मुद्दे, क्रिमिनल केसेस जो आम आदमी के हैं, वहां पे तो जजमेंट लेना कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि दोनों तरफ पार्टियों का कोई बहुत बड़ा स्तर नहीं होता है, कोई स्टेटस नहीं होता है, तो आम आदमी के मुद्दों पे जजेस कोई भी डिसीजन ले लें। लेकिन जहां पे उनकी काबिलियत टेस्ट होती है, जहां उनकी न्यूट्रलिटी टेस्ट होती है या उनकी फियरलेसनेस टेस्ट होती है, अगर वो अपने आप को ऐसे केसेस से रेस्क्यू कर लेंगे तो democracy का क्या होगा? इसका मतलब यह है कि अगर किसी शक्तिशाली इंसान का केस जजेस के सामने जाता है और जजेस पे प्रेशर बनता है तो क्या वो डिसीजन नहीं लेंगे? और ये पहला केस नहीं है। अतीक अहमद के मामले में भी इलाहाबाद हाई कोर्ट में 10 जजेस ने केस सुनने से मना कर दिया था। ग्यारहवें जज को जब यह केस मिला तो उन्होंने अतीक अहमद को बेल दे दी। इसका मतलब पूरे के पूरे उच्चता, उच्च न्यायालय में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो एक अपराधी को अपराधी कह सकें। क्या ये फियरफुलनेस है या फियरलेसनेस है? इस बात को समझना होगा। अगर democracy में जजेस ही अगर न्याय नहीं दे पाएंगे और शक्तिमानों के आगे घुटने टेक देंगे तो आम आदमी किसके पास जाएगी? इसका मतलब यह है कि न्यायालय सिर्फ छोटे मोटे पेटी केसेस के लिए अपना टाइम निकाल रहे हैं, लेकिन जहां उनको जजमेंट देना है वहां खामोश हैं, या वो केसेस लंबे चलते हैं कि मेरे टेन्योर में मैं जजमेंट नहीं दूंगा, कोई और आके बिल्ली के बिल्ली के गले में घंटी बांधे।
क्या ये उचित है? क्या ये डेमोक्रेटिक सिस्टम है? मुझे लगता है इसका एक सबसे बड़ा कारण ये है कि जिस तरह से जजेस का अपॉइंटमेंट होता है या प्रमोशन होती है, उसमें बहुत सारा जो रोल होता है वो ह्यूमन फैक्टर्स का है। वहाँ कोई सिस्टम नहीं है, वहाँ एक बायसनेस है। तो अपने आप को, अपने प्रमोशन को खराब ना करें, अपनी इमेज खराब ना करें, कंट्रोवर्शियल डिसीजन ना लें, जिससे हो सकता है कि जो सत्ता में अभी सरकार है या जो अपोजिशन है कल को वो सत्ता में हो, तो इन जजेस की प्रमोशन और फ्यूचर ग्रोथ पे असर ना आए, या हो सकता है कि जो पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफिट्स हों उनमें कहीं कमी ना आ जाए। ये बहुत गंभीर बात है। तो मुझे लगता है कि Hon'ble Supreme Court को जिस तरह से सीबीआई और सीवीसी के डायरेक्टर्स की अपॉइंटमेंट के लिए उन्होंने एक निष्पक्ष सिस्टम बनाया है, जहां पे फिक्स्ड टेन्योर है और एक जो सरकार, न्यायाधीश और लोकसभा स्पीकर या लीडर ऑफ ऑपोजिशन, एक ऐसा सिस्टम जो बैलेंस्ड हो, वो जब सीवीसी और सीबीआई के डायरेक्टर्स को नियुक्त करता है तो जजेस को नियुक्ति में क्या प्रॉब्लम है? इसका मतलब ये है कि जो आज हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, ये कॉलेजियम सिस्टम की भी एक कमी को या वीकनेस को दर्शाता है। तो मुझे लगता है कि इस समय बहुत सीरियस मंथन की ज़रूरत है। ये जिस तरह से केस में जज ने अपने आप को रेस्क्यू किया है, ये भारत की democracy के लिए एक वार्निंग सिग्नल है। इसको लाइटली नहीं लेना चाहिए। अगर हम जागरूक नागरिक की अगर इन मुद्दों को सीरियसली नहीं लेंगे तो पॉलिटिकल क्लास के लिए तो बहुत आसान है कि जो सत्ता में होगा और जो जिस राज्य की सत्ता में होगा वहां के जजेस पे दबाव डाले। इससे आने वाले दिनों में judiciary की साख पे बट्टा लग सकता है, और अगर judiciary निष्पक्ष नहीं रही तो democracy का कोई मतलब नहीं रहता है। तो इसलिए आज democracy के बारे में हमें सोचना है तो judiciary को कैसे स्ट्रेंथन किया जाए ये सोचना होगा। लेकिन दुख की बात यह है कि पत्रकारों में भी डिवीजन इस बात को लेके है क्योंकि उनके विरोधी खेमे के किसी पत्रकार को सजा हुई है तो आधी पत्रकारिता जगत के लोग जो अपने आप को पत्रकार बोलते हैं वो बहुत खुशी मना रहे हैं कि इस तरह के घटनाक्रम तो होते रहेंगे अगर आप भारत सरकार या मोदी का साथ देंगे। अब दुख की बात यह है कि क्या केजरीवाल वर्सेस मोदी पत्रकारिता में भी होगा? क्या हमारे जो पत्रकार हैं उनकी कोई न्यूट्रलिटी है या नहीं है? क्या उनके कोई प्रिंसिपल्स भी हैं या नहीं है? इसका मतलब एक तरफ judiciary प्रेशर में है, वो निर्णय नहीं ले पा रही, और दूसरी तरफ जो पत्रकार हैं जिनको चौथा स्तंभ कहा जाता है democracy का, वो भी क्रैक्ड में है। क्या एक चौथा खंबा जिसके अंदर खुद ही क्रैक है, क्या वो democracy को सपोर्ट कर पाएगा?
स्थिति बहुत विचित्र है। हर इंसान ने अपने उसूलों को, मुद्दों को छोड़ के स्वार्थ के ऊपर डिसीज़न लेना शुरू कर दिया है। क्या ऐसे पत्रकारों को हमें वेटेज देना चाहिए? क्या judiciary में अगर इस तरह के काम हुए तो क्या लोग judiciary को वेटेज देंगे? और अगर दोनों ही काम नहीं करेंगे, और पॉलिटिकल सिस्टम तो वैसे ही डिवाइडेड है, और जहाँ तक बात है ब्यूरोक्रेसी की तो वो उसी की सुनेगा जो सत्ता में है। इसका मतलब कोई भी देश हित में काम नहीं कर रहा, हर आदमी अपने स्वार्थ को पहले रख रहा है, संविधान और देश का नंबर बाद में आ रहा है। इससे ज़्यादा ट्रेजेडी उन लोगों के कारण क्या हो सकती है जो अपने आप को समाज में सबसे इंटेलेक्चुअल बोलते हैं, सबसे ज़्यादा ज्ञानी बोलते हैं। जब वो लोग एक रोल मॉडल नहीं बन सकते समाज के लिए, जब ये लोग समाज में एक गंदा उदाहरण दे रहे हों, तो आने वाली पीढ़ियाँ किससे सीखेंगी? चिंता की बात है। आपका क्या कहना है इस मुद्दे पे? मुझे तो लगता है कि आज जो डेवलपमेंट हुआ है वो democracy के लिए अच्छा नहीं है। आपका क्या कहना है दोस्तों? क्या judiciary को स्टैंड लेना चाहिए? क्या जजेस को मिलके एक ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए कि किसी भी तरह का अगर प्रेशर किसी जज पे आता है तो सारे जजेस मिलके उस प्रेशर को न्यूट्रलाइज कैसे करें? जैसे ब्यूरोक्रेसी में इनका अपना एक सिस्टम होता है कि किसी भी अधिकारी के ऊपर कोई अनड्यू प्रेशर आता है तो उनका ट्रिब्यूनल है जहाँ वो जाके जस्टिस ले सकते हैं। क्या जजेस के लिए भी ऐसे ट्रिब्यूनल की ज़रूरत है? अगर ऐसा है तो सबसे पहले हमें कॉलेजियम सिस्टम को सुधारना होगा, तभी जजेस के अंदर एक फेयरनेस, एक फियरलेस सिचुएशन डेवलप होगी। नहीं तो जजेस एक दूसरे को प्लीज करने के चक्कर में सरकार को आगे कहीं घुटने ना टेक दे, जो democracy के लिए खतरनाक होगा। आपका क्या कहना है दोस्तों? मुझे लगता है आज की घटनाएँ democracy के लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि इसमें एक तरफ judiciary इन्वॉल्व है, दूसरी तरफ पत्रकारिता इन्वॉल्व है और तीसरी तरफ स्टेट गवर्नमेंट इन्वॉल्व है। और ब्यूरोक्रेसी तो वही करेगी जो स्टेट कहेगी, पुलिस वही कहेगी करेगी जो स्टेट कहेगा या चीफ मिनिस्टर कहेगा। स्थिति कॉम्प्लिकेटेड है। आपका क्या कहना है दोस्तों? अगर आपको ये चर्चा पसंद आती है, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि अगर हम जागरूक नागरिक आवाज़ नहीं उठाएँगे इन घटनाओं पे तो कौन उठाएगा? राष्ट्र के लिए, संविधान के लिए और हम सब के लिए सही रास्ते पे चलना और आवाज़ उठाना ज़रूरी है, क्योंकि स्वार्थी लोग तो अपना काम कर रहे हैं, हमें कौन बचाएगा? तो हमें अपनी आवाज़ खुद बनना होगा। आपने वक्त निकाला, आपका धन्यवाद। अगर आपको ये चर्चा पसंद आई तो इसको शेयर करें, अपने सब ग्रुप्स में शेयर करें, क्योंकि हमें जागरूक नागरिकों का भी हौसला बढ़ाना होगा।
इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि और महत्वपूर्ण मुद्दों के साथ मैं आपके पास फिर आऊँगा। फ़िलहाल आपने वक्त निकाला, धन्यवाद। वंदे मातरम। जाते जाते एक बार निवेदन और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।